नमस्कार दोस्तों, राजस्थान की राजनीति में फिर से उबाल पैदा हो चुका है। बीजेपी ने उन चार विधायकों को नोटिस दिया है जो विश्वास मत प्रस्ताव के दौरान उपस्थित नहीं हो रहे थे। अशोक गहलोत सरकार के विश्वास मत के दौरान चर्चा में ये चारों विधायक मौजूद नहीं थे। बीजेपी अब इन पर बड़ी कार्रवाई करने वाली है। राजस्थान विधानसभा में पिछले सप्ताह सरकार के विश्वास मत पर बहस के दौरान सदन में मौजूद न रहने पर बीजेपी ने अपने चार विधायक को नोटिस जारी कर पुष्टिकरण मांगा है। पार्टी ने इन विधायकों को जयपुर बुलाया है। इन चार विधायकों के नाम हरेंद्र निरामा, गोपीचंद मीणा, कैलाश मीणा और गौतम मीणा है। दरअसल विश्वास मत व चर्चा वाले दिन भी बीजे बीजेपी की तरफ से बीप जारी कर सभी विधायकों को विधानसभा में उपस्थित रहने के लिए कहा गया था। नेता प्रतिपक्ष गुलाब सिंह कटारिया ने बताया कि ये चार विधायक उस दिन विधानसभा में आए थे, लेकिन एक घंटे के अंतराल के बाद चले गए, जबकि सदन की कार्यवाही बाद में फिर से शुरू हुई थी। उन्होंने कहा कि विधायकों के पुष्टिकरण के बाद उनके ऊपर जरूर कार्रवाई की जाएगी। 14 अगस्त को शुरू हुए विधानसभा सत्र में अशोक गहलोत सरकार ने विधानसभा में विश्वास मत का प्रस्ताव रखा था। सचिन पायलट और बाकी बागियों की घर वापसी से अशोक गहलोत सरकार को मिली मजबूरी के चलते ये विश्वास मत पारित हो गया था। अशोक गहलोत ने इस जीत को लोकतंत्र की जीत और बीजेपी के धनबल की राजनीति की करारी हार भी बताया था। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।